हम यहाँ पर chemical nature of the hormones की बात करेंगे। अब यहाँ से हमारे NEET के क्वेश्चन बनना स्टार्ट हो गए। जैसे वहाँ पर नेचर लिखा हमने, Hormones हैं और ग्लैंड्स हैं। पहला है हमारा प्रोटीनीसियस नेचर। कौन कौन से Hormones है बेटा जो प्रोटीन नेचर के होते हैं, ठीक है ना। फिर इसको हमने अलग अलग पार्ट डिवाइड किया, क्योंकि अमीनो एसिड है, शॉर्ट पेप्टाइड है, लॉन्ग पेप्टाइड है, all are the protein. Amino acid nature के थायरोक्सिन है, जिसे आयोडोथायरोनिन बोलते हैं, थायराइड ग्लैंड के द्वारा होता है। एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन, इनको हम एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन Hormones भी बोलते हैं। ये एड्रेनल मेडुला के द्वारा सिक्रेट होता है। इन दोनों Hormones को मिला के एक नाम और है, कैटेकोलेमाइंस। क्या नाम है? कैटेकोलेमाइंस। आपको एनसीईआरटी में मिल जाएगा और ये क्वेश्चन NEET में आया हुआ है। एड्रेनल ग्लैंड्स के दो पार्ट होते हैं, एड्रेनल कॉर्टेक्स और adrenal medulla. I think so that clear in your brain. याद हो गया? शॉर्ट पेप्टाइड जो है उसमें वैसोप्रेसिन है। वैसोप्रेसिन का एक नाम और आपको याद होगा, एडीएच। वेरी गुड, बच्चे बहुत होशियार हैं। एंटी डाययूरेटिक हार्मोन और एक ऑक्सीटोसिन है, जिसे अपन ओटीबी बोलते हैं, है ना। और, और भी नाम है इसके, इमोशन Hormones भी हैं, बर्थ हार्मोन भी हैं, मिल्क इजेक्टिंग हार्मोन भी हैं। जैसे जैसे चैप्टर आगे बढ़ेगा एक एक चीजें आपके ब्रेन के अंदर क्रिस्टल क्लियर होती चली जाएंगी। ये हाइपोथैलेमस के द्वारा सिक्रेट होता है। यहाँ लिखा हुआ एमएसएस, मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग Hormones, ये पिट्यूटरी ग्लैंड का पार्ट होता है, एडेनोहाइपोफाइसिस वहां सिक्रेट होता है। लॉन्ग पेप्टाइड है बेटा, पैराथायराइड हार्मोन है, पैराथायराइड Hormones पैराथायराइड ग्लैंड के द्वारा। इंसुलिन हार्मोन है पेनक्रियाज की जो अल्फा सेल्स होता है, बीटा सेल्स होता है, beta cell, very good. Thyrocalcitonin thyroid gland के द्वारा। <coughs> एसीटीएच एड्रेनोकॉर्टिकोट्रोपिक Hormones, ये एडेनोहाइपोफाइसिस जो कि पिट्यूटरी ग्लैंड का पार्ट है। ये टेबल आपको याद रखनी बेटा। ग्लाइकोप्रोटीन नेचर के हार्मोन कौन कौन से हैं? TSH, thyroid stimulating hormone, FSH, follicle stimulating hormones, LH, luteinizing hormone. इनकी फुल फॉर्म जिन बच्चों को याद नहीं है वो लिखते भी जाएं, बुक्स के अंदर लिखी हुई भी है। और इन ये एडेनोहाइपोफाइसिस जो है पिट्यूटरी ग्लैंड का एंटीरियर पार्ट है।
स्टेरॉइड जो Hormones हैं, मिनरलोकॉर्टिकॉइड, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्रोजन और progesterone, all are the steroid hormones. तो मिनरलोकॉर्टिकॉइड जो है वो एड्रिनल ग्लैंड के कॉर्टेक्स के द्वारा, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड एड्रिनल कॉर्टेक्स के द्वारा, टेस्टोस्टेरोन टेस्टिस के द्वारा, एस्ट्रोजन ओवरी के द्वारा, प्रोजेस्टेरोन ये भी ओवरी के द्वारा। फैटी एसिड जो डेरिवेटिव है प्रोस्टोग्लैंडिन्स हैं, ये लोकल हार्मोन है जो कि हमारे बॉडी की जो सेल्स होती हैं, इवन दैट प्रोस्टोग्लैंडिन्स जो प्रोस्टेट ग्लैंड्स होती है मेल के अंदर, वहां पर भी ये मिलता है। <coughs> The molecule of the most of the hormones are small and their molecular weight is the low. Physical and chemical speciality of the hormones points बात करते हैं कि जो मॉलिक्यूल्स हैं Hormones के वो बहुत कम क्वांटिटी के अंदर हमको उसकी रिक्वायरमेंट रहती है। तो the molecule of the most of the hormones are small and their molecular weight is the low. Most of the hormones are soluble in the water and are easily diffusible in the tissues. The secretion of the hormones is always in the very small quantity because these are the most reactive substances. मतलब हार्मोन थेरेपी एक्चुअली में यदि इनिशियली हमको पता लग जाए तो इसका ट्रीटमेंट पॉसिबल है। मान लो कोई बच्चा है, वो ड्वार्फिज्म नाम सुना पर बोनापन,
Yes, sir. Yes.
अब ग्रोथ हार्मोन उसके रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन उसको जीन भी, मान लो मदर फादर की हाइट कम है तो बहुत कम चांसेस होते हैं कि बच्चे की हाइट ज्यादा होती है। क्लियर है क्या? हाँ, फिजिकल एक्टिविटीज के द्वारा और इनिशियली बचपन में ही आपको यदि गेम्स वगैरह इस तरह से और हार्मोन थेरेपी दी जाए तो फिर उससे उसकी लेंथ बढ़ सकती है 18 साल से पहले पहले, उसके बाद नहीं बढ़ती, क्योंकि आपकी जो बोन्स हैं उसका फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाता है। ऐसा थोड़ा ना कि हमारे 20 साल में ये हाथ जो है वो, आ, उसके बाद उसकी लंबाई बढ़ी है, ऐसा नहीं होता। 18-20 साल के अंदर जो आपकी हाइट होती है बॉडी के ऑर्गन्स की जो बढ़नी होती है वो बढ़ जाती है। उसके बाद में कुछ सेंटीमीटर इंक्रीज हो सकता है, बाकी मैच्योर होने के बाद अब इस वो नहीं बढ़ती है, वो हाइट एक जगह जा करके रुक जाती है। ठीक है बच्चों, फिर मोटापा बढ़ता है, फिर डायमीटर बढ़ता है, लेंथ नहीं बढ़ती
Yes, sir.
है ना, फिर डायमीटर का नंबर आता है। जैसे प्लांट ग्रो करते हैं ना इनिशियली, प्लांट इस टाइम पतला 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 लंबा हो जाता है, और फिर उसको सपोर्ट लगाना पड़ता है। हाँ, और फिर बाद में उसकी थिकनेस बढ़ती है। तो the secretion of the hormones is always the very small quantity because these are most reactive substances. Hormones are destroyed after use. अब यूज होने के बाद Hormones डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं, तो hormones can not be stored in the body. Hormones हमारी बॉडी में स्टोर्ड नहीं होते। एक्सेप्शन है इसका, थायरोक्सिन जो है वो इनएक्टिव फॉर्म में स्टोर रहता है। जो थायराइड ग्लैंड है उसके द्वारा जो थायरोक्सिन हार्मोन, हार्मोन है वो इनएक्टिव फॉर्म के अंदर जो है वो स्टोर रहता है। क्लियर है क्या बच्चों? चलें आगे। चलिए यहां तक सबको समझ में आ गया। लीवर एंड किडनी, अब लीवर और किडनी जो है ये अलग सेपरेट ऑर्गन्स हैं, लेकिन इनके द्वारा भी मैंने आपको जो प्रीवियस चैप्टर पढ़ाए हैं वहां पर मैंने बताया हुआ वो रेनिन हार्मोन का नाम सुना आपने, है ना, याद आ रहा ना आपको? तो liver and kidney separate them from the blood and decompose them. The product found after the decomposition of the hormones are excreted with the urine, it cannot be reutilized. Usually hormone do not precipitate या participate in the metabolic activity of the target cell, but the effect and control the activity level of this target cell. जैसे यहां पर ट्रोफिक हार्मोन है, कैलोन्स। The hormones which are secreted from the one endocrine gland to the stimulate other endocrine gland is called as the chelones कहा जाता है इनको। जिसे मैंने अभी एग्जाम्पल बताया था आपको, T S H R F, thyroid stimulating hormone releasing factor, उसने स्टिमुलेट किया पिट्यूटरी ग्लैंड को और पिट्यूटरी ग्लैंड ने टीएसएच सीक्रेट कर दिया। फिर टीएसएच ने स्टिमुलेट किया थायराइड ग्लैंड को और थायराइड ग्लैंड ने थायरोक्सिन हार्मोन सीक्रेट कर दिया। तो इस तरह के जो Hormones हैं, ये एक एग्जांपल दिया, मल्टीपल ऐसे बहुत सारे एग्जांपल हैं, तो इनको हम ट्रॉफिक Hormones बोलते हैं। मेरी बात समझ गए आप सब बच्चे?
सर कितने के रिलीजिंग फैक्टर्स जो होते हैं Hormones के वो सारे हाइपो
हाँ हाँ, वो हाइपोथैलेमस जो रिलीजिंग फैक्टर है वो ट्रॉपिक है और इनहिबिटरी भी होते हैं वहां पर।
Yes sir.
तो diabetogenic, the hormones which are mainly affect और stimulate the carbohydrate metabolism and increase the blood glucose level is called as the diabetogenic hormones. Ketogenic, the hormones which mainly affect the fat metabolism and generate the ketone bodies. Calorigenic, the hormones which mainly affect the basal metabolic rate, BMR is called as the calorigenic hormones. अलग नाम दिए गए इनका। तो आज की क्लास थोड़ी छोटी बनाई थी इन्होंने,